तो डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में बात करेंगे बी ए 3rd semester के हिंदी के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की आने वाले दिनों में बी ए 3rd semester यानी कि बी ए तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा है और उनका सब्जेक्ट हिंदी है और उनका जो पैटर्न है एग्जाम का वो एमसीक्यू बेस पे है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं जिसको बहुविकल्पीय बोलते हैं। तो उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। और ये खास करके जो मेजर वाले स्टूडेंट है, माइनर वाले हैं, तो वो आप सभी के लिए है, ठीक है। तो बहुत सारे कंफ्यूज रहते हैं कि मेजर है हमारे लिए है कि नहीं, माइनर है हमारे के लिए कि नहीं, तो मेजर माइनर दोनों स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और क्वेश्चन पे आते हैं। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि आधुनिक काल के लिए इनमें से कौन सा नाम नहीं दिया गया है, मतलब कि आधुनिक काल के लिए इन ऑप्शनों में से कौन सा जो एक नाम है वो नहीं दिया गया है, ठीक है, और बाकी सब दिए गए हैं। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है, फिर आंसर करना है, ठीक है। तो आधुनिक जो काल है इसको एक नाम नहीं दिया गया, वो है सामाजिक काल, बाकी सभी कहा गया है, सिर्फ सामाजिक काल नहीं कहा गया है बस, ठीक है। इसीलिए इसका सही जवाब सा होगा। इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे, जो सही रहेगा उसको आपको टिक करना होगा। हालांकि एक क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा जिसमें क्वेश्चन होंगे, एक आपको आंसर शीट दी जाएगी, ओ एम आर शीट जिसको बोलते हैं, उस पर आप लोगों को गोला बनाना होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हिंदी गद्य की प्रथम रचना छंद, ध्यान सुनेंगे, हिंदी गद्य सब्जेक्ट आपका हिंदी है और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम हिंदी गद्य है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। तो हिंदी गद्य की प्रथम रचना चंद छंद वर्णन की महिमा के रचनाकार कौन है? एक रचना है जिसका नाम है चंद छंद वर्णन की महिमा, इसके जो रचनाकार हैं वो प्रमुख विद्वान हैं, इनका नाम है गंग कवि। सही जवाब बा होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, अ, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता तथा चौरासी वैष्णवन की वार्ता के रचयिता कौन है? एक मतलब कि रचना है जिसका नाम है दो सौ, अ, बावन वैष्णवन की वार्ता तथा चौरासी वैष्णवन की वार्ता, ठीक है। तो इस रचना के रचयिता यानी कि लेखक कौन है, उनका नाम बताना है। तो इसके लेखक हैं गोकुलनाथ जी। ध्यान रखेंगे, एक प्रमुख प्रश्न है, हमेशा रिपीट हुआ है पिछले सालों में, इसलिए आपको इसको जरूर ध्यान रखना है, ठीक है। सारे क्वेश्चन हम आप सभी के हिसाब से लेकर आए हैं और आपके एग्जाम को नज़र में देखते हुए एग्जाम के हिसाब से लेकर आएंगे ताकि आपको एग्जाम में आपके हेल्प मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रृंगार रस मंडल ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो ध्यान से सुनेंगे, एक ग्रंथ है जिसका नाम है श्रृंगार रस मंडल, ठीक है। तो इस ग्रंथ को लिखने वाले विद्वान कौन है, उनका नाम लिखना है, ठीक है। इसका सही जवाब हो जाएगा विट्ठलनाथ। हर एक क्वेश्चन में एक दो क्वेश्चन छिपे होते हैं, जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन और हो सकता है कि विट्ठलनाथ की या फिर विट्ठलनाथ के ग्रंथ का नाम लिखिए, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, जिसमें से एक होगा श्रृंगार रस मंडल, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। इस तरीके के कई सारे घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखना है। श्रृंगार रस मंडल विट्ठलनाथ के द्वारा रचा गया है, इन्होंने ही लिखा है इसको। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि नाभादास द्वारा रचित या फिर कृत अष्टायाम का रचना काल क्या है। मतलब क्वेश्चन कर रहा कह रहा है कि नाभादास जो कि प्रमुख कवि हैं, इन्होंने एक रचना लिखा है जिसका नाम है अष्टायाम, और इस अष्टार जो याम है इसकी रचना इन्होंने किस टाइम पे की थी, किस समय पे की थी, मतलब कि वो समय कौन था, वो सन कौन सा था। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, 1603 में। यहाँ पर भी कई सारे क्वेश्चन छिपे हैं, जैसे कि क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि अष्टायाम किसकी रचना है, तो नाभादास की है, ठीक है। ऐसे भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। और अष्टायाम की जो रचना हुई है किस समय में हुई थी, किस सन में हुई थी, तो वहाँ पर आपको 1603 सिलेक्ट करना ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेम सागर की रचना किस लेखक ने हिंदी में की है। प्रेम सागर एक रचना है, ठीक है, और इस रचना को हिंदी में जिन्होंने किया है उस प्रमुख विद्वान का नाम है, प्रमुख कवि का नाम है लाल, ठीक है, लल्लू लाल, ठीक है, सही जवाब आ होगा। अगला कि भाषा योग वशिष्ठ का रचना काल इनमें से क्या है, मतलब कि भाषा योग वशिष्ठ एक रचना है, एक कृत है, और इस कृत को किस सन में लिखा गया है या फिर ये किस समय की रचना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द अट्ठा, ठीक है, अट्ठारहवीं सदी की ये रचना है, सदी की, सदी, ठीक है, सती यहाँ पर लिखा लेकिन सदी है, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि उदयभान रचित किस रचना का दूसरा नाम है। उदयभान रचित एक रचना है और इस रचना का दूसरा क्या नाम है ये आपको बताना है। इसका दूसरा नाम है रानी केतकी की कहानी, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि नाचकेतोपाख्यान के रचयिता का नाम बताइए। एक रचना है, एक कृत है, ठीक है, और जिसका नाम है नासिकेतोपाख्यान, और इसको रचने वाले या फिर इसको लिखने वाले प्रमुख कवि हैं सदल मिश्र जी। सही जवाब सा होगा, आ नंबर होगा, आ सॉरी। दस नंबर क्वेश्चन है कि हिंदी गद्य का सूत्र पात्र कब से माना जाता है, यानी कि हिंदी तो एक सब्जेक्ट हो गया, इसी में हिंदी गद्य है, इसी में हिंदी पद्य है, ठीक है, हिंदी काव्य है, ठीक है। तो आप लोग को ध्यान रखना है, जो हिंदी है एक सब्जेक्ट है, लेकिन हिंदी गद्य जो है उसका एक पार्ट है, ठीक है। तो हिंदी गद्य की जो शुरुआत है वो कब से मानी जाती है, किस सन से, इन ऑप्शनों में से। तो चलिए सही जवाब आपको बताना है, तो सही जवाब हो जाएगा 1800 ईस्वी से हिंदी की नहीं, हिंदी गद्य की शुरुआत हुई थी, या फिर आप कह सकते हैं कि इसकी जो सूत्र पात्र है, जो वैज्ञानिक ने अपने मत प्रस्तुत किए, हिंदी हिंदी गद्य एक नाम जो सामने आया वो 1800 ईस्वी में परिचित हुआ लोगों तक। ध्यान रखेंगे इस बात को, हिंदी नहीं हिंदी गद्य की बात हुई यहाँ पर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राजा भोज का सपना के रचनाकार कौन है? आपके बी 3rd semester में सिलेबस में और लेसन में एक है जिसका नाम है राजा भोज का सपना, और इस रचना के रचनाकार हैं या फिर लेखक हैं, उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, शिव प्रसाद सितारे हिंद। कभी-कभी इनको जो सितारे हिंद उपाधि दी गई है, ये आ सकता है कि सितारे हिंद, तो आपको समझ जाना है कि राज शिव प्रसाद की बात हो रही है, इन्हीं को उपाधि मिली है सितारे हिंद की। अगला प्रश्न है कि हिंदी नई चाल में ढली किसने कहा था? एक पंक्ति है, एक लाइन है, ये कही गई थी, हिंदी नई चाल में ढली है, और ये 2022 और 23 में लगातार पूछा गया क्वेश्चन है, और इस बार 24-25 में भी फंसेगा और 26 में भी फंसेगा। आने वाले दिनों में जब भी एग्जाम होगा उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। तो ये जो बात है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा कही गई है, सही जवाब बा होगा। अगला है कि भाषा योग वशिष्ठ रचना है कौन से कवि की? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा राम प्रसाद निरंजनी की, ध्यान रखेंगे। अगला कि आधुनिक हिंदी गद्य का प्रवर्तक किसे माना जाता है? फिर आप लोग कहते हैं पिता या फादर, या शुरुआत कितने की है, ठीक है। तो हिंद, आधुनिक हिंदी गद्य का प्रवर्तक या फिर आप कह सकते हैं पिता जो माना जाता है वो माना जाता है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को। सही जवाब दा होगा। ये भी क्वेश्चन पिछले वर्षों में रिपीट हुआ है, इसलिए महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए आपके। अगला कि हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो बोली न्यारी न्यारी हैं, ये कथन कौन से विद्वान ने कहा है या फिर कौन से विद्वान ने कही है बात? ये बात कही है राजा लक्ष्मण सिंह जी ने। सही जवाब बा होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जॉन गिलक्राइस्ट हिंदी भाषा के लिए किस लिपि के पक्षपाती थे? तो वो जो थे वो रोमन लिपि के पक्षपाती थे। सही जवाब इसका बा नंबर होगा, जो कि ये भी पिछले वर्षों में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस सन में हुई थी? तो फोर्ट विलियम एक कॉलेज है जो कि आपके सिलेबस में है और इसकी रचना जो है वो 1800 ईस्वी में हुई है। द नंबर इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किस रचनाकार की भाषा में, ठीक है, पं, ठीक है, पंडितौप एवं पूर्वी शब्दों का प्रयोग है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे उस प्रमुख कवि का नाम है जिसमें या फिर उसकी भाषा में ये सब शब्दों का प्रयोग, प्रयोग किया गया है, उस कवि का नाम है सदा सुखलाल जी। ठीक है, अगला प्रश्न है कि इंसा अल्लाह खां की रचना कौन सी इन ऑप्शनों में से? तो इंसा अल्लाह खां एक प्रमुख लेखक हैं, रचनाकार हैं, कवि हैं। इन्होंने रानी केतकी की कहानी, एक कहानी है उसी को रचा है, लिखा है, इसीलिए इसका सही जब जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि हिंदी कहानी का विकास कब से मानना उचित है? हिंदी कहानी, हिंदी उपन्यास, हिंदी निबंध, हिंदी, हिंदी उपन्यास, हिंदी आप लोग आलोचना है, ठीक है, बहुत सारे तरीके के जो ये अलग-अलग विधाएं हैं, इन सभी के शुरुआत के बारे में कब से माना जाता है वो पूछा जा सकता है। लेकिन यहाँ पर हिंदी कहानी के विकास के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, कब से मानना उचित होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा। अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग समय बताया है, लेकिन जो पुष्टि हुई है ज़्यादा या फिर मानना उचित है वो है सन 1900 ईस्वी का, यहीं से शुरुआत हुई थी हिंदी कहानी को एक विधा के रूप में मानने की, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि इनमें से किसे हिंदी की पहली कहानी माना जाता है, मतलब कि कौन सी एक रचना है, कौन सी कहानी है जो हिंदी की सबसे पहली कहानी मानी जाती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर इंदुमती। इसमें भी बहुत सारे अलग-अलग लेखक हैं, अलग-अलग कवि हैं, उनके अलग-अलग मतभेद भी हैं, ठीक है। कोई किसी को मानता है, कोई किसी को मानता है, लेकिन जो पुष्टि ज़्यादा हुई वो इंदुमती की हुई है, इसलिए ध्यान रखेंगे हिंदी की जो पहली कहानी है वो इंदुमती को माना गया है, ठीक है। और अगला प्रश्न इसी से संबंधित है कि इंदुमती जो एक कहानी है इसको किसने लिखा है, या फिर इस जो रचना है इसके राइटर लेखक कौन है। तो इसके राइटर हैं किशोरी लाल गोस्वामी जी, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि इंदुमती का प्रकाशन पहली बार सरस्वती पत्रिका में कब हुआ। तो ध्यान रखेंगे इंदुमती एक प्रमुख कहानी है और ये प्रकाशित हुई, जैसे कि आजकल मूवी रिलीज होती हैं, थिएटर में लगती हैं तो आप लोग देखने जाते हैं, उसी तरह इंदुमती भी प्रकाशित हुई थी, लोगों तक आई थी मार्केट में, ठीक है। पहली बार ये आई थी सरस्वती पत्रिका में, ठीक है, ठीक है। और ये क्वेश्चन कह रहा है कि पत्रिका में तो सरस्वती आई थी, लेकिन किस सन में आई थी, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखेंगे 1900 ईस्वी में आई थी, आ नंबर इसका सही उत्तर होगा। अगला है कि ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन है। एक कहानी है, स्टोरी, जिसका नाम है ग्यारह वर्ष का समय, और इस कहानी के लेखक का नाम आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इस कहानी को लिखा है, ग्यारह वर्ष का समय। सही जवाब बा होगा। बिल्कुल आसान भाषा में, बिल्कुल सरल भाषा में, सटीक भाषा में, बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं हर एक प्रश्न और उसका उत्तर, ताकि आपके दिमाग में चढ़ी चढ़ी जाए, ठीक है। इतने बेहतरीन तरीके से कौन पढ़ाएगा आपको, कोई नहीं पढ़ाएगा, हम पढ़ा रहे हैं। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि क्षेत्र की चुड़ैल एक कहानी है जिसका नाम है क्षेत्र की चुड़ैल, और ये जो कहानी है इसको एक प्रमुख कवि ने लिखा है, और उस प्रमुख कवि का क्या नाम है यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो जिन्होंने लिखा उनका नाम है लाला भगवान दीन जी ने ही लिखा है, तो इसलिए सही जवाब हो जाएगा स नंबर। क्वेश्चन रिवर्स भी हो सकते हैं, ऐसा हो सकता है कि लाला भगवान दीन ने कौन सी कहानी लिखी है, तो वहाँ पर बहुत सारी कहानी के नाम हो सकते हैं, ग्यारह वर्ष का समय हो सकता है, क्षेत्र की चुड़ैल हो, चुड़ैल हो सकता है, इंदुमती हो सकता है, ठीक है। इसी तरह के कई सारे ऑप्शन दिए जा सकते हैं। तो आपको वहाँ पर सिलेक्ट करना है कि भगवान सॉरी लाला भगवान दीन की जो रचना है, जो कहानी है, उसका नाम है क्षेत्र की चुड़ैल, ठीक है। क्वेश्चन रिवर्स भी हो सकते हैं, उल्टे भी, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त कि इनमें से कौन सी कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की है? तो ध्यान रखेंगे जो चंद्रधर शर्मा जी हैं, इनकी जो रचना है, कहानी है, वो सुखमय जीवन भी है, उसने कहा था ये भी है, बुद्धू का कांटा ये भी है, इसलिए सही जवाब द हो जाएगा उपरोक्त में से, क्योंकि ये सभी कहानियाँ चंद्रधर शर्मा जी की हैं। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि प्रेमचंद्र पूर्व सॉरी प्रेमचंद्र पूर्व हिंदी कहानियों में श्रेष्ठ कहानी कौन सी है? मतलब प्रेमचंद्र जी की पूर्व हिंदी कहानियों में सबसे प्रमुख, सबसे श्रेष्ठ कौन सी कहानी है, ये आपको बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा उसने कहा था, ये प्रमुख या श्रेष्ठ कहानी है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला कि प्रेमचंद्र की पहली हिंदी कहानी का क्या नाम था? तो प्रेमचंद्र जो कि एक प्रमुख विद्वान सॉरी प्रमुख लेखक हैं, कवि हैं, और इनकी जो पहली हिंदी कहानी थी उसका नाम था पंच परमेश्वर की कथा, जो कि आप शायद फिफ्थ क्लास में पढ़े भी होंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रेमचंद्र की अंतिम कहानी क्या थी? मतलब कि जब लास्ट स्टेज आ गया था, यानी कि अंतिम कहानी उसने कौन लिखी थी, उसके बाद उन्होंने कहानी लिखना बंद कर दिया था, तो उस कहानी का नाम बताना है। तो उस कहानी का नाम है कफन। ब नंबर इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि इनमें से कौन सा निबंधकार भारतेंदु युग का है? तो भारतेंदु युग के जो निबंधकार हैं, जिन्होंने निबंध लिखे हैं बहुत सारे, ठीक है, तो उस प्रमुख कवि का नाम है प्रताप नारायण मिश्र। ध्यान रखेंगे, भारतेंदु युग के हैं। ब नंबर इसका सही जवाब होगा, टिक कर लीजिए, ठीक है। और काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है, कई बार रिपीट भी हुआ है और आपके भी एग्जाम में आ सकता है, उम्मीद पूरी है। अगला कि भारतेंदु युगीन निबंधों की समय सीमा इनमें से क्या है? मतलब भारतेंदु युग में निबंध की जो समय सीमा है वो कब से मानी गई है? कि भारतेंदु युग जो समय है, इस युग में निबंध का समय सीमा क्या रखा गया था, ठीक है, या फिर क्या है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा 1873 से 1900 ईस्वी तक भारतेंदु युगीन निबंधों का समय सीमा माना जाता है। सही जवाब बा होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि लेबी प्राण लेबी निबंध के लेखक कौन हैं? एक निबंध है जिसका नाम है लेबी प्राण लेबी, और इस निबंध के लेखक का आपको नाम लिखना है। तो इस निबंध के जो लेखक हैं उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, सही जवाब इसका हो जाएगा भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र जी, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि शिव शंभू का चिट्ठा एक निबंध है, सॉरी शिव शंभू का चिट्ठा किसके निबंध का संकलन है? तो ये जिस प्रमुख विद्वान के निबंध का संकलन है शिव शंभू का चिट्ठा, उस प्रमुख कवि का नाम है, ध्यान रखेंगे, बाल मुकुंद गुप्ता जी, दा नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि भौं, पेट, आंत, नाक आदि निबंधों के लेखक कौन है? भाई ये निबंध भी, ये निबंध भी हैं, नाक दांत, सॉरी नाक दांत पेट भौं, ये सब निबंध हैं, और इन सभी निबंधों के जो लेखक हैं, जिन्होंने निबंध लिखा है, उनका नाम बताना है। तो उनका नाम है प्रताप नारायण मिश्र, दा नंबर सही जवाब होगा।
अगला है कि द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर किया गया है? जैसे भारतीय युग है, द्विवेदी युग है, ठीक है, आधुनिक काल, इसी तरह बहुत सारे युग हैं, उनमें से एक द्विवेदी युग है। और इस द्विवेदी युग का जो नाम है किसके नाम पर पड़ा है, किसके नाम से द्विवेदी युग कहा जाने लगा? तो उस प्रमुख और बहुत ही पॉपुलर कवि का नाम है, ध्यान रखेंगे, आचार्य महाप्रसाद द्विवेदी जी के नाम पर ही भारतीय युग का नाम पड़ा है या फिर नामकरण हुआ है, इसीलिए इसका सही जवाब आ होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रामबाण क्वेश्चन एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है कि बेकन विचार रत्नावली किसकी रचना है? तो इसके जो राइटर हैं उनका नाम है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि क्वेश्चन है कि इनमें से कौन द्विवेदी युग का निबंधकार है? तो द्विवेदी युग के जो निबंधकार हैं वो ये सभी हैं, बाबू सुंदर दास जी भी हैं, श्याम सुंदर दास जी भी हैं, माधव प्रसाद मिश्र भी जी हैं, अध्यापक पूर्ण सिंह भी जी हैं। तो ये सभी द्विवेदी युग के प्रमुख निबंधकार हैं जिन्होंने निबंध लिखा है। तो सही जवाब दा होगा क्योंकि ये सभी हैं, उपयुक्त में से सभी होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि गोबर गणेश संहिता किसके निबंध का संकलन है? तो ये जो है वो चंद्रधर शर्मा गुलेरी के निबंध का संकलन है, सही जवाब आ होगा। अगला है कि क्वेश्चन है कि कन्यादान पवित्रता, कन्यादान पवित्रता नामक निबंध के लेखक कौन है? तो जिन्होंने इस नाम के निबंध को लिखा है उनका नाम है अध्यापक पूर्ण सिंह, सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि रसज्ञ रंजन किस निबंधकार का निबंध संकलन है? तो उस प्रमुख कवि का नाम है अध्यापक पूर्ण सिंह, सही जवाब इसका दा होगा, ध्यान रखेंगे। सभी प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि कविता क्या है, निबंध के लेखक कौन है? एक निबंध है जिसका नाम है कविता क्या है, ठीक है, और इस निबंध को लिखने वाले जो प्रमुख कवि हैं नाम है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, दा नंबर इसका सही जवाब होगा। अगला कि अध्यापक पूर्ण सिंह किस वर्ग के निबंधकार हैं इन ऑप्शन में से? तो ध्यान रखेंगे जो अध्यापक पूर्ण सिंह हैं ये भावात्मक निबंधकार हैं, यानी कि ये भावात्मक वर्ग के निबंधकार हैं, सही जवाब आ होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल निबंध संकलन इनमें से, आचार्य रामचंद्र शुक्ल निबंध संकलन इनमें से कौन सा है? मतलब आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जो निबंध संकलन है इनमें से कौन सा है? ठीक है, तो वो है चिंतामणि, सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन हैं और हम आपको बताएंगे, और मैंने क्वेश्चन भी बताया, उसका आंसर भी बताया, और एकदम सरल भाषा में। बाकी हमारी जो वीडियो आएंगी और भी आएंगी, थोड़ा एग्जाम को टाइम कम रह जाए तो और भी अच्छे तरीके से क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करेंगे, मतलब कि ज़्यादा क्वेश्चन सौ डेढ़ सौ, ताकि आपके एग्जाम की तैयारी और बेहतरीन तरीके से हो सके। बाकी धीरे धीरे हम क्लासेस लाएंगे, सौ पचास क्वेश्चन साठ क्वेश्चन धीरे धीरे प्रस्तुत करेंगे, ताकि आपकी जो तैयारी वो धीरे धीरे हो सके, एकदम से लास्ट में आपको प्रेशर ना पड़े। ठीक है, तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, जो कि आप लोगों के लिए हमेशा आ, समय रहते सभी प्रकार की वीडियो डालते रहते हैं इस चैनल पे, चाहे वो अपडेट से लेकर हो, चाहे एग्जाम की प्रिपरेशन से जुड़ी हो या फिर कोई अन्य अपडेट हो। सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।